इनकोंते हैं ये तरीके दिलाएंगे आपको मा लक्षमी की कृपा पैसा आज के समय की सबसे मुद ज़रूरत बन चुका है अगर आपके पास पैसा है तो आपके जीवन में खुशिया है अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आपके पास हजार परेशानिया घूंती रहती है। अगर आप भी अपने जीवन से धन की कमी को दूर करना चाहते हैं तो लक्षमी की कृपा पाने के लिए इन उपायों को आजमाएंगे तो आपके सितारे भी बदल सकते हैं। 1. अपने सेलरी को बैंट में ना ट्रांसफर करें, सेलरी मिलने पर उसे पहले घर में लाएक घर में पूजा के स्थान पर रखें। दो ऐसा माना जाता है कि नोटों को मरोड कर कर रखने से मा लक्षमी का अपमान होता है। इसलिए पैसों को हमेशा सहेच कर रखना चाहिए। अगर आपके माता पिता या कोई बुजर्ग आपको आशीरवाद के रूप में पैसे देते है तो उन पर हल्दी या केसर का तिलक लगा कर पास रखें। अपने पस में हमेशा माता लक्षमी की बैठी हुई मुद्रा वाली तस्वीर रखें। वास्तु शास्त्र बताया गया है कि पस में हमेशा पीपल का पत्ता रखना चाहिए। तीन घर की तेजोरी में एक नारियल को चमकिले कपड़े में बांध कर चाहिए। ऐसा करने से घर में धन की वृध्धी होती है। हर शनिवार के दिन अपने घर की अच्छे से सफाई करे। ऐसा करने से घर माता लक्षमी का घर में आगमन होता है। चार, लोग दीपक को जलाने के लिए रूई की बत्ती का प्रयोग करते है। लेकिन अगर आप मा लक्षमी को प्रसंद करना चाहते है तो कलावा डाल कर दीप चलाए। ऐसा करने से माता लक्षमी प्रसंद होती है। कलावे का लाल रंग लक्षमी माता को प्रिय माना जाता है। पूजा करते समय सफेद रंग की मिठाई का भोग मा लक्षमी को लगाएं। पेर पौध की पूजा करने से बदल सकता है भाग्या, नजर दोश को दूर करता है गोमती चक्र, मनुकामना को पूरा करने के लिए मनी प्लांट को चड़ाय कच्चा दूद